पेट के अलसको पेप्टिक अलसक भी कहा जाता है जो की बहुत ज्यादा तकलीफ दे होता है पेट के अलससे बचने के लिए आपको खाद्य पदार्थों का ध्यानपूर्वक सेवन करना और उचे ताहार को अपनाना बहुत आवश्यक है अगर आपका खान पान सही होगा तो आप इस बिमारी से बच जाएंगे आज इस लेक में हम पेट के अलसके रोगियों के लिए आहा प्रसे संबंधित कुछ सुझाव देंगे जैसे उन्हीं कौन से पदार्थ खाने चाहिए इसे साथ ही यहाँ बताएंगे कि क्या है इसके लक्षन वा कारण और पेट के अलससे बचने के लिए किन खाद्य पदार्थों का सेवन नहीं करना चाहिए आपको इस इलाज जल्द से जल्द कर लेना चाहिए क्यूंकि यदि समय रहते इसका इलाज नहीं किया गया तो यह पेट के कैंसर में बदल सकता है जो की एक जानलेवा बिमारी पेट में अलसके कारण यह कुछ मुख्य कारण है जो पेट में अलसके होने का प्रमान देते हैं अगर आप इन लक्षनों को देखे तो तुरंत डॉक्टर को दिखाने की आवश्यकता है खानपान की गलत आदतों और उसके कारण बनने वाला एसिद इस बीमारी को अधिक बड़ा देता है इसके अलावा अनियमित दिंचर या खानपान की गलत आदते और उसकी वजह से बनने वाला एसिद अलसकी प्रमुख वजह है इसका मुख्य कारण जंक फूद भी है कई पिंकिलिज और दवाओं की वजह से भी यह बीमारी हो जाती है ज बता है और आप अलसके शिकार हो जाते हैं सिर्फ खानपान और पेट में एसिद बनने से पैप्टिक अलसर नहीं होते बलकि हेलिकोबैक्ट पायलोरी बैक्टीरिया भी इसका एक कारण है दूमपान भी अलसके खत्रे को बड़ा देता है जो लोग धुम्रपान करते हैं उ ब्हुजन करते ही दर्द थीक हो जाता है तो अगर आपके साथ इस प्रकार का दर्द होता हो तो आप तुरंध चेक अप कराएं अलसके लक्षन पेट के उपरी हिस्से में तेज दर्द होना अलसका पहला लक्षन हो सकता है या हर वक्ट पेट में दर्द बने रहना भुज होता है और भूजन के बाद दर्द से राहत मिलत है पैप्टिकल्स होने से मरीज को भूख कम लगती है और भूख मर जाती है इसके अलावा पेट में दर्द जलन उल्टी या मिचली आती है कई बार उल्टीयों में खून भी आने लगता है अल्सके पकने पर काले रंग का और पेट के अलसको जल्दी ठीक करते हैं इसे सबजियों पकाते समय उन में कटा हुआ लहसुन डालकर इसका सेवन किया जा सकता है उसे खाली भी किया जा सकता है सेब यदि आप पेट के अलससे पीडित हैं तो तो एक अन्यपदार्थ जो आपको अपने आहार में शामिल करना चाहिए वह है सेब आपने सुना होगा कि सेब खाने से बिमारिय दूर होती हैं इसमें फाइबर और फ्लेवोनाइड स्प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं ज इसके कारण यह पेट का अलसस पैदा करने वाले बैक्टीरिया की वृद्धी को रोकने में सहायक है और आपकी सेहत का भी ख्याल रखती हैं प्रतिदिन दो कप्रीन टीपीए दही इसमें प्रोबायोटिक गुन पाए जाते हैं अक्सर आपने सुना होगी की पेट में जलन हो तो दही खाए इसी प्रकार यह अलसस पैदा करने वाले बैक्टीरिया से लड़ने में सहायक है इसके अलावा यदि आप पेट के अलसस के लिए एंटि बावटिक्स का सेवन कर रहे हैं तो दही आपको एंटि बावटिक्स के सेवन से होने वाले दुश परिनामों से अभावल सपर पढ़ता है हमारे द्वारा दी गई जानकारी को पहले करके देखें उसके बाद अगर आपको हमारा ये तरीका पसंद आएं तो हमें कमेंट द्वारा जरूर बताएं और हमारे चैनल को वह अगली वीडियो देखने के लिए अभी सब्सक्राइब करें हाश्मी.com चैनल और हाँ बेल आइकोन जरूर दबाएं ताके आप हाश्मी.com की हेल्थ संबंधी जानकारीयों की वीडियो सबसे पहले देख पाएं